नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रजा सिंह। इस देश ने इस हफ्ते सदी की सबसे बड़ी और शानदार शादी देखी। मुकेश अंबानी ने अपने छोटी बेटी की शादी को उत्सव बना दिया। वाकई में भारत से लेकर दुनिया के कई कोनों तक इस शादी की धूम दिखी। वहीं anant ambani और radhika merchant की शादी एकता और सद्भाव का खूबसूरत उदाहरण भी बनी। कैसे? इस शादी में देश के कोने कोने से आए कई राजनेताओं ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। ये मौका सिर्फ जश्न का नहीं था, बल्कि जिस तरह से अलग अलग विचारधाराओं वाले नेताओं ने आपसी मतभेदों को बुलाकर एक मंच पर आकर जोड़ों को आशीर्वाद दिया, वो एकजुटता का प्रमाण बन गया। जोड़े को आशीर्वाद देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे, अखिलेश यादव समेत विपक्ष के कई बड़े नेता पहुंचे, लेकिन नहीं पहुंचे तो राहुल गांधी। इसके बाद राहुल गांधी की वाहवाही होने लगी, कहा जाने लगा बंदा जो कहता है वो करता है। लेकिन इसी के साथ अखिलेश यादव को कोसा भी जाने लगा। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या किसी की शादी को राजनीतिक एंगल दिया जा सकता है और किसी की शादी में जाकर या ना जाकर कोई महान नेता बन सकता है। कुल मिलाकर anant ambani की शादी में राजनेताओं के शामिल होने को लेकर भारत में भीषण मॉरल पुलिसिंग जारी है। देखिए ये रिपोर्ट। भारत के पूंजीपति घरानों में से एक मुकेश अंबानी के बेटे anant ambani की शादी कई रस्म रिवाजों को पूरा करते हुए शुक्रवार को पूरी हुई, जिसमें वर वधु को आशीर्वाद देने के लिए देश विदेश के जाने माने कलाकार, धर्मगुरु शंकराचार्य, कई राजनीतिक हस्तियां या राज परिवारों ने हिस्सा लिया। मीडिया से लेकर सोशल मीडिया पर इस शादी में होने वाले खर्च, शान शौकत एवं दिखावे को लेकर सुर्खियां चलती रहीं। हालांकि कॉर्पोरेट एवं फिल्मी दुनिया के गठजोड़ के जरिए शादियों की जैसी स्टीरियोटाइप छवि परोसी जा रही है, उसका भारत के मिडिल क्लास और गरीब जनता पर क्या असर पड़ेगा, ये एक अलग सोचने वाला विषय है। लेकिन शादी के बहाने से कांग्रेस और लेफ्ट के एक छोटे से ग्रुप से साबित कर दिया कि राजनीति ही सबसे अहम है। जी हां, सब झुक गए, लेकिन राहुल गांधी नहीं। राजनीतिक मंच पर अंबानी को जमकर कोसने वाले भी अंबानी के बेटे की शादी में पहुंच गए, लेकिन राहुल गांधी जो अंबानी और अडानी से खासा नाराज रहते हैं, उन्होंने अंबानी का न्योता और खाने की करोड़ों की थाली ठुकराकर एक रेस्टोरेंट में बैठकर डोसा खाना पसंद किया। लोगों को भी लगा कि सही है, बंदा अडिग है, जो बोल रहा है वो कर रहा है। वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी के राजनीतिक दोस्त अखिलेश यादव, जो राहुल गांधी के बोली में हाँ में हाँ मिलाते हैं, वो अंबानी के घर पूरे परिवार के साथ पहुंच गए। इसलिए सवाल उठ रहा है कि इनकी कथनी और करनी में कितना फर्क है। लेकिन लोग शायद ये भूल गए हैं कि राजनीति से बढ़कर भी एक चीज होती है और वो है मानवता, सामाजिक गठजोड़। किसी की शादी और गम में शामिल होना सामान्य है, इसे राजनीति से तौलना ही बेकार है। जिन अखिलेश यादव को कोसा जा रहा है कि वो अंबानी के यहाँ शादी में क्यों पहुंचे, तो आपको बता दें कि वही अंबानी हैं जो मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद श्रद्धांजलि समारोह में सैफई तक आए थे और अखिलेश यादव को सांत्वना दी थी।
वहीं अगर बात रही अंबानी और अडानी को सरकार से मिलने वाली हेल्प की या फिर सरकार से मिलकर करने वाले काम की, तो ऐसा नहीं है केवल मोदी सरकार ने ही बड़े बिजनेसमैन के साथ काम किया हो। पहले भी सरकार इन लोगों के साथ मिलकर काम करती थी। वो अलग बात है कि मोदी सरकार के साथ अंबानी और अडानी के रिलेशन जग जाहिर हैं और पिछली सरकार ये रिलेशन छिपाकर मेंटेन करती थी। भारत के पूंजीपतियों के साथ राजनीतिक साठगांठ जो पिछली सरकारों में पर्दे के पीछे होती थी, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में चलने वाली भाजपा ने उसे सरेआम कर दिया। फर्क बस इतना है और कुछ भी नहीं। अब देखा जाए तो किसी के निजी कार्यक्रम में शिरकत करना और उसकी नीतियों का समर्थन करना या राजनीतिक मंच साझा करना दोनों अलग अलग बातें हैं। राजनीति से अलग पारिवारिक कार्यक्रम में शामिल होने का निमंत्रण है, जाना और ना जाना किसी राजनीतिक परिवार का निजी फैसला हो सकता है। किसी की शादी में शामिल होने से कोई गलत या शामिल होने से सही नहीं हो सकता। आपको साबित करना पड़ेगा कि आप काम किसके हित में कर रहे हैं। राहुल गांधी को शादी में ना जाने के लिए महान बताना गलत होगा और अखिलेश यादव को शादी में जाने के लिए कोसना भी गलत होगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARAT. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।